नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे आरआर और RCB के बीच जो मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। पूरी पॉसिबल इलेवन डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में भी बताऊंगा, किस प्लेयर के चलने के चांसेस हैं। अगर वीडियो लास्ट तक देखोगे तो आप एक अपनी बेहतरीन टीम क्रिएट कर सकते हो और लास्ट में मैं भी अपनी एक टीम बताने वाला हूँ। लास्ट मैच के बारे में भी बात करेंगे, उसके पहले बता देता हूँ भाई RCB भी अपने मैचेस जीत के आ रही है। RCB का टूर्नामेंट भी काफ़ी अच्छा जा रहा है और आरआर का टूर्नामेंट तो आपको पता ही है, आरआर काफ़ी कमाल का कर रही है। वीडियो के अंदर आपको डेप्थ में एनालिसिस में प्रोवाइड करूंगा, साथ ही साथ अगर लास्ट तक बनोगे तो जीएल के कैप्टन भी बताऊंगा, जीएल में कौन से सेवन प्ले फिक्स प्लेयर आपको रखने हैं और साथ ही साथ जीएल में आपको कौन से लो सिलेक्शन परसेंटेज वाले प्लेयर्स विन कराएंगे। तो वीडियो में एक तक एकदम लास्ट तक बने रहना, काफ़ी मज़ेदार ये दोस्तों वीडियो होने वाला है। और लास्ट मैच में जो भी मैं आपको डिफरेंट प्लेयर बताता हूँ वही मैच के अंदर काम करते हुए नजर आ रहे हैं, एक बार फिर से वही प्लेयर आपको काम करके देने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। लास्ट मैच के बारे में बात करें, हैदराबाद और चेन्नई के बीच वो मैच था, हमने कैप्टन किया था, हमने कैप्टन किया था भाई आपको भी पता है मार्करम को कैप्टन किया था, नो डाउट ज़्यादा अच्छा नहीं किया। वाइस कैप्टन ऋतुराज गायकवाड़ को किया था, कॉनवे को नहीं किया था। लेकिन लेकिन दोस्तों हमारी टीम के अंदर था मार्कंडे, मार्कंडे को किसी ने नहीं ट्राई किया। कुछ लोगों के पास भुवनेश्वर कुमार थे, कुछ लोगों के पास थे आप उमरान मलिक की बात करें, कुछ लोगों के पास उमरान मलिक थे, लेकिन हमारे पास थे दोस्तों मयंक मार्कंडे, जिन्होंने हमें एक तरफा विन कराया। लगातार तीन मैचेस में काफ़ी अच्छा विनिंग की है। कैसे पता चलेगा विनिंग की है? टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ, टेलीग्राम पे आपको विनिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे देख सकते हो ये वाला टेलीग्राम चैनल है जो आपको ज्वाइन कर लेना है। फाइनल टीम भी यही मिलेगी, साथ ही साथ जो भी विनिंग्स होती है वो भी मैं यहीं पे शेयर कर देता हूँ। सेम टीम आपको मिलती है, जिस टीम से मैं खेलता हूँ वही टीम आपको प्रोवाइड करता हूँ और हमारी अच्छी विनिंग्स हो रही है तो आपकी भी डेफिनेटली अच्छी विनिंग्स हो सकती है। तो भाई टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। आगे बढ़ते हैं, मैच के बारे में बात करेंगे। उसके पहले बता देता हूँ यहाँ पे अगर मेरा मेरा जो इन्वेस्टमेंट होता है वो होता है BalleBaazi app के अंदर, जिसमें मेरा काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट हो रहा है। बहुत सारे तरीके हैं यहाँ पे पैसा कमाने के, सिर्फ एक तरीका नहीं है। यहाँ पे दोस्तों मैं बता देता हूँ काफ़ी बढ़िया डिपॉजिट ऑफर चल रहा है। अगर हंड्रेड रुपीज़ डिपॉजिट करते हो और IPL L five code use करोगे तो आपको फाइव परसेंट रियल कैश मिलने वाला है, जो कि आप कॉन्टेस्ट में यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अगर अठारह सौ रुपये डिपॉजिट करते हो, डिपॉजिट नहीं है दोस्तों, एक तरीके से ये इन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि जब हम डिपॉजिट करते हैं उससे खेलते हैं वो इन्वेस्टमेंट होता है, फिर हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट भी होता है। लगातार दस मैचेस खेलते हो अगर हमारी टीम से तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट में रहेंगे, हम भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में हैं। यहाँ पे आप I P L F T D code use करोगे तो आपको मेगा टिकट फ्री में मिल जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ एक फ्री रोल बिगेस्ट कॉन्टेस्ट होने वाला है BalleBaazi के अंदर। फ्री रोल क्या है, एक लाख रुपए तक आप विन कर सकते हैं फ्री में। कौन सा ये मैच है? चेन्नई और कोलकाता के बीच मैच है जो संडे को खेला जाएगा, जो नेक्स्ट मैच है साढ़े सात बजे वाला मैच है। जल्दी से जाओ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो, एक लाख रुपए जीरो इन्वेस्टमेंट में। मतलब ये कॉन्टेस्ट जब आप ज्वाइन करने जाओगे तो वहाँ जीरो लिखा होगा, जीरो पे आप सिंपली टैप कर देना, आपकी टीम आपने ऑलरेडी क्रिएट की होगी, उससे आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, एक लाख तक जीत सकते हो। तो BalleBaazi को डाउनलोड कर लेना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आगे बढ़ते हैं, मैच के बारे में बात कर लेते हैं। पिच रिपोर्ट के बारे में दोस्तों अगर हम बात करें तो पिच रिपोर्ट आप देख सकते हैं, एक बार फिर से चिन्ना स्वामी स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा। चिन्ना स्वामी स्टेडियम की पिच रिपोर्ट आपको भी अभी तक पता चल गई होगी। बैटिंग फ्रेंडली सरफेस हो, सरफेस होता है और यहाँ पे पेसर्स को थोड़ी सी हेल्प रहती है, कहीं ना कहीं पेसर्स विकेट्स निकाल के ले जाते हैं। वेन्यू स्टेट्स के बारे में बात करते हैं, वेन्यू पे क्या हुआ है भाई, 119 टोटल मैचेस खेले गए हैं। टीम बैट फर्स्ट ने 54 मैचेस जीते हैं और टीम बैट सेकंड ने 63 मैचेस जीते हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 164 के आसपास है, लेकिन इस साल जो तीन मैचेस खेले गए उनमें से दो मैचेस में 200 के ऊपर स्कोर बना है, तो एक बार फिर से एक्सपेक्ट कर सकते हो बड़ा स्कोर। हाईएस्ट स्कोर 263 RCB ने बनाया, लोएस्ट स्कोर 82 बनाया RCB ने। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं भाई रिसेंटली प्लेड मैचेस में क्या हालचाल यहाँ हमें देखने को मिला है। रिसेंटली प्लेड मैचेस में लास्ट मैच चेन्नई और बेंगलोर का था। चेन्नई ने 226 बनाए थे, बेंगलोर ने 218 बना लिए थे। लगभग मैच को चेज कर लिया था, लेकिन धोनी ने बहुत बेहतरीन कप्तानी की और वहां पे मैच RCB से खींच लिया था। चेन्नई ने आठ रन से मैच जीता, चेजिंग वाली टीम जीतती है, ये वाला मैच फर्स्ट बैटिंग वाली टीम जीत गई है। पेसर्स ने दस विकेट निकाले हैं, स्पिनर्स ने चार विकेट निकाले हैं। उसके पहले RCB ने 174 बनाए थे बनाए थे, दिल्ली कैपिटल्स ने 151 बना पाए थे और RCB ने उसको डिफेंड कर लिया था। दिल्ली कैपिटल्स आपको भी पता है काफी वीक नजर आ रही है इस साल। स्पिनर्स ने एट विकेट निकाले थे। उसके पहले RCB ने 212 रन बनाए थे, लखनऊ ने 213 रन बना लिए थे और उसको आसानी से चेज कर लिया था। पेसर्स ने नौ विकेट, स्पिनर्स ने दो विकेट। तो कुल मिला के दोस्तों एक बार फिर से आपको 200 प्लस या 200 के आसपास स्कोर देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोनों ही टीम काफी बढ़िया है, स्ट्रॉन्ग अपोनेंट्स हैं दोनों ही टीम। आरआर भी आप देख रहे हैं काफी कमाल की बैटिंग हो रही है, बटलर भी अच्छा कर रहे हैं, संजू सैमसन, देवदत्त पडिक्कल, देवदत्त पडिक्कल ने हालांकि अच्छा नहीं किया है, हेटमायर है, जायसवाल है, काफ़ी बढ़िया बैटिंग उनके पास भी है और चेन्नई और RCB के पास भी काफ़ी बेहतरीन बैटिंग है। तो एक बार फिर से आपको बड़ा स्कोर देखने को मिलेगा। विकेट्स आप पेसर्स लेते हुए नजर आएंगे, क्योंकि पेसर्स आज के मैच में इंपॉर्टेंट है, डेथ ओवर्स करेंगे तो कहीं ना कहीं विकेट ले ही जाएंगे। अगर हम टोटल मैचेस की बात करें, हेड टू हेड में 28 मैचेस खेले गए, 12 मैच राजस्थान ने जीते, 13 मैच RCB ने जीते हैं। कांटे की टक्कर हर साल देखने को मिलती है। लास्ट ईयर बात करें दोनों मैचेस आरआर ने जीते थे और लास्ट ईयर आरआर फाइनलिस्ट भी थी। आप देख सकते हैं फर्स्ट मैच में RCB ने 157 बनाया, आरआर ने चेस कर लिया। सेकंड मैच में आरआर ने वन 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 फोर फोर बनाया, लेकिन RCB चेज नहीं कर पाई। बटलर ने सेंचुरी लगाई थी, मैच जिताया था। उसके अलावा ड्यूप्लेसिस ने बढ़िया किया था, संजू सैमसन ने ठीक ठाक रन्स बनाए थे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, हैजलवुड जो कि अवेलेबल नहीं है, लास्ट ईयर दो विकेट निकाले थे। सेकंड मैच में ड्यूप्लेसिस ने 23 किया था, सैमसन ने यहाँ पे भी बढ़िया स्कोर किया था। अश्विन ने तीन विकेट निकाले थे, कुलदीप सेन ने भी चार विकेट निकाले थे। इनको भी इग्नोर मत करना, ये भी काफ़ी बढ़िया बॉलर है, अगर मौका मिलता है तो विकेट ले ही जाते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और हम बात कर लेते हैं रिसेंटली प्लेड मैचेस में फॉर्म की। दोस्तों प्लेइंग 11 के बारे में बात कर लेते हैं। जो लास्ट मैच में प्लेइंग 11 थी, मेरे हिसाब से यहाँ पे कोई चेंज होता हुआ नजर नहीं आएगा। काफी बढ़िया बैटिंग चल रही है RCB की, बॉलिंग में भी कमबैक किया है। यहाँ पे अगर आप बात करें महिपाल लोमरोर की जगह किसी दूसरे प्लेयर को मौका मिल सकता है, क्योंकि जब भी इनको मौका मिला है इन्होंने कुछ खास इंप्रेस नहीं किया है।
आगे बढ़ते हैं और रिसेंटली प्लेड मैचेस में फॉर्म देख लेते हैं। फैफ डु प्लेसिस भाई आपको भी पता है कमाल के प्लेयर हैं, और अगर चिन्ना स्वामी पे विराट से अच्छा किसी का एवरेज है तो फैफ डु प्लेसिस का है। नौ मैचेस खेले, 72 का एवरेज है, लगभग हर मैच में चिन्ना स्वामी पे फोड़ के आते हैं। रिसेंटली प्लेड मैचेस में फॉर्म भी देखेंगे, उसके पहले देख लो 36 का ओवरऑल एवरेज भी काफ़ी अच्छा है। रिसेंटली प्लेड मैचेस में 84 किया है, 64 किया है, 22 किया है, 79 किया है, 29, 23 किया है और 73 किया है। तो भाई ऑरेंज कैप भी इन्हीं के पास है, थोड़ा सा ट्रस्ट दिखा सकते हो। एक बार फिर से ड्यू प्लेसेस बढ़िया करके देंगे, बैटिंग सरफेस है और चिन्ना स्वामी में बैटिंग करना भी इनको बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ड्यू प्लेसेस बढ़िया पारी एक बार फिर से खेल के दे सकते हैं। Virat Kohli लास्ट मैच में काफ़ी बढ़िया खेल रहे थे, हमारी टीम के कैप्टन भी थे और हमें जिताने में भी महत्वपूर्ण इन्होंने रोल प्ले किया था। 59 लास्ट मैच में बनाए। आज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ भाई थोड़ी सी और बड़ी पारी मैं इनसे एक्सपेक्ट करता हूँ। नॉर्मली आप देखते हैं फिफ्टी सिक्सटी के स्कोर पे आउट होते नहीं है, थोड़ी सी बड़ी पारी खेल के देते हैं, लेकिन लास्ट के तीन इन्होंने 50 ज़रूर मारी है, लेकिन 50 से 60 के बीच आउट हो गए हैं। तो आज के मैच में चांसेस है कि विराट आपको थोड़ा और बड़ा करके दें। कैप्टन की एक बार फिर से बढ़िया चॉइस होंगे। महिपाल लोमरोर फॉर्म बिल्कुल भी नहीं चल रहा है, प्लेयर ने बिल्कुल खास नहीं किया है, मौका मिला है तो भी, तो महिपाल लोमरोर को फिलहाल ट्राई नहीं कर रहे हैं। मैक्सवेल लास्ट मैच में फेल हुए हैं, चिन्ना स्वामी में चेन्नई वाला मैच याद होगा, फोड़ दिया था, 76 बनाए थे, एक विकेट भी निकाला था। हो सकता है आज कुछ बॉलिंग भी मिले और साथ ही साथ बैटिंग से भी आज फोड़ सकते हैं, तो मैक्सवेल डेफिनेटली टीम में होंगे। क्या कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे? थोड़ा सा रिस्क हो सकता है, इसलिए captain vice captain small league के अंदर नहीं होंगे। शहबाज अहमद ने भी कुछ खासा इंप्रेस नहीं किया है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका मिलता है लेकिन कुछ खास नहीं किया तो ट्राई नहीं कर रहे हैं। दिनेश कार्तिक के बारे में बात करें, प्लेयर बहुत अच्छे हैं, 26 का एवरेज है, लास्ट ईयर कमाल किया था, इस ईयर बिल्कुल भी कमाल नहीं कर पाए। एक ही मैच है जिसमें डबल डिजिट में पहुंचे, बाकी हर मैच में सिंगल डिजिट स्कोर पर आउट हो गए। तो दिनेश कार्तिक को हम ट्राई नहीं कर पा रहे हैं, हमारे पास ऑलरेडी दो बढ़िया विकेट कीपर हैं। बटलर के साथ आप जा सकते हो, संजू सैमसन के साथ भी आप जा सकते हो। वनिंदु हसरंगा लास्ट मैच में सब लोग इग्नोर कर रहे थे, हमें पता था भाई कमाल का बॉलर है और लास्ट ईयर अगर आप देखोगे पर्पल कैप की लिस्ट में भी बने हुए थे, दो विकेट निकाल दिए लास्ट मैच में। एक बार फिर से कुछ विकेट्स इनके खाते में हमें देखने को मिलेंगे, तो हसरंगा को टीम में ट्राई करना। ग्रैंड लीग में डिफरेंट कैप्टन करना है तो हसरंगा के साथ वहां भी जा सकते हैं, हो सकता है आज बैटिंग आ जाए और बैटिंग से कमाल करके दे। वैन परनेल के बारे में बात करें, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, एक आधा विकेट डेफिनेटली निकालते हैं। लास्ट मैच में भी आपने देखा फाइनली जाके एक विकेट निकाल ही लिया था, तो आज के मैच में भी परनेल से एक आधा विकेट की उम्मीद रख सकते हो, ज़्यादा विकेट की उम्मीद मत रखना क्योंकि बैटिंग सरफेस है, बॉलर्स को उतने विकेट नहीं मिलेंगे। वहीं दोस्तों अगर मैं हर्षल पटेल की बात करूं तो भाई हर्षल पटेल आपको भी पता है डेथ में पूरे चार ओवर्स अपने कंप्लीट करते हैं। एक ओवर पावर प्ले के बाद आता है, एक ओवर 10 से 15 के बीच और दो ओवर 16 से 20 के बीच डालते हैं। तो जो भी बॉलर डेथ बॉलिंग करता है चांसेस होते हैं चिन्ना स्वामी पे विकेट निकालने के। तो एक बार फिर से हर्षल पटेल से उम्मीद की जा सकती है कि डेथ ओवर में दो विकेट निकाल के देंगे, हर्षल पटेल डेफिनेटली टीम में होंगे। विजय कुमार वैशाख इनको फिलहाल ट्राई नहीं कर रहे हैं, डोमेस्टिक प्लेयर है, एक मैच में तीन विकेट निकाले हैं, लास्ट मैच में भी कोई विकेट नहीं निकाला है, उसके पहले भी एक ही विकेट मिला था। तो फर्स्ट बॉल अगर आ रही है तो सोच सकते हो, अदरवाइज मत करना। मोहम्मद सिराज, भाई मोहम्मद सिराज की <clears throat> तो क्या ही बात करें, मतलब कमाल का ये प्लेयर है। आप देख सकते हैं लास्ट मैच में भी चार विकेट ले गए और RCB को जिताने में महत्वपूर्ण रोल इनने प्ले किया था। चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तो हर मैच में काफ़ी बढ़िया सिराज का फॉर्म हमें देखने को मिल रहा है। एक बार फिर से सिराज अच्छा कर सकते हैं। ओपोनेंट्स के ओपनर्स को किसी से खतरा है तो सिराज से खतरा है। ये हर वीडियो में मैं आपसे बात बोलता हूँ और यही मैच में हो जाता है। सिराज ओपोनेंट्स के ओपनर्स को तो ले ही जाते हैं, किसी एक ओपनर को डेफिनेटली आज ये ले जाने वाले हैं। या तो जायसवाल पर ये खतरा मंडराएगा या तो बटलर भी आउट हो सकते हैं। तो सिराज आज के मैच में फिर से इंपॉर्टेंट है। बाकी किसी प्लेयर को दोस्तों अगर मौका मिलता है तो आपको टेलीग्राम पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं राजस्थान की पॉसिबल इलेवन की। यहाँ से क्या कोई चेंजेस देखने को मिलेंगे? फिलहाल तो कोई चेंज देखने को नहीं मिल रहा, बस यहाँ पे रियान पराग की जगह आप देख सकते हैं देवदत्त पडिक्कल को, बाकी कोई चेंजेस मुझे देखने को फिलहाल नहीं मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं और इनके रिसेंटली प्लेड मैचेस में फॉर्म की बात कर लेते हैं। बटलर बटलर का फॉर्म दोस्तों बहुत बेहतरीन चल रहा है, थर्टी नाइन का एवरेज है। लास्ट मैच में भी फोर्टी इन्होंने कर दिया, उसके पहले जीरो किया था। Fifty two, seventy nine, nineteen. Buttler से आज मैं अच्छी पारी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ताबड़तोड़ सत्तर अस्सी रन बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि चिन्ना स्वामी है, बैटिंग को बैटिंग सरफेस है और यहाँ पे अगर सिराज से बच गए तो बड़ी पारी खेल जाएंगे, नहीं तो सिराज पे अगर फंसते हैं तो आउट भी हो सकते हैं। बटलर वाइस कैप्टन की काफ़ी बेहतरीन चॉइस है। आज मैं इनसे थोड़ा बड़ा हो बड़ा हुआ स्ट्राइक रेट और बड़ी पारी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आज के मैच में डेफिनेटली करके देंगे। जायसवाल का फॉर्म भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। अगर आप बात करें, दो मैचेस बीच में खराब हुए हैं, उसके अलावा ठीक ठाक स्कोर उन्होंने हर मैच के अंदर किया है। आज के मैच में थोड़ा सा खतरा जरूर मंडरा रहा है, तो आपको क्या करना है, हेटमायर को ट्राई करना अगर फर्स्ट बैट आ रही है, अदरवाइज फिर आप जा सकते हो यशस्वी जायसवाल के साथ भी। हालांकि जायसवाल हो सकता है सिराज के सामने फंस जाएं या आउट हो जाएं। हेटमायर थोड़ी बेहतर चॉइस मुझे नजर आ रहे हैं और हेटमायर का फॉर्म भी बहुत कमाल का चल रहा है। लास्ट मैच में फेल हो गए, आज के मैच में हेटमायर थोड़ा सा और अच्छा करके दे सकते हैं, हेटमायर थोड़ी सी ज़्यादा प्रेफरेंस दे सकते हैं यशस्वी जायसवाल के ऊपर। आगे बढ़ते हैं और संजू सैमसन की बात करते हैं। भाई संजू सैमसन कमाल के प्लेयर हैं, लास्ट मैच में फेल फेल हो गए, एक मैच में ऊपर परफॉर्मेंस जाती है तो दूसरे मैच में फेल हो जाते हैं, लास्ट मैच में फेल हो चुके हैं। आज के मैच में बैटिंग सरफेस है, फर्स्ट डाउन बैटिंग आएंगे, किसी भी कंडीशन में मौका मिलेगा और जब मौका मिलेगा तो चौका मारने के ये लायक है, काबिल है, चौका मार सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, रियान पराग। भाई रियान पराग का बिल्कुल भी फॉर्म नहीं चल रहा है, इनकी जगह हो सकता है देवदत्त पडिक्कल को टीम में मौका मिले। ध्रुव जुरैल के पास भी कम मौका है। अश्विन को दोस्तों अपनी टीम में रखना है, क्यों रखना है? क्योंकि काफ़ी बढ़िया फॉर्म चल रहा है, या तो बॉलिंग से कमाल करते हैं या तो बैटिंग से भी कमाल कर जाते हैं। बैटिंग में थोड़ा ऊपर भी कई बार टीम प्रमोट करती है। बैटिंग से बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करना क्योंकि बैटिंग एकदम फिक्स नहीं है किस ऑर्डर पे ये बैटिंग करने आएंगे। लास्ट मैच में तीन रन पे नॉट आउट रहे, लेकिन बॉलिंग से उम्मीद कर सकते हो अच्छी खासी। तो भाई बटलर अश्विन हमारी टीम में डेफिनेटली रहेंगे।
जैसन होल्डर फर्स्ट बॉल आ रही है तो ले लेना, डेथ ओवर्स डालेंगे, विकेट कहीं ना कहीं निकाल के ले जाएंगे, अदरवाइज मत रखना। संदीप शर्मा डिफरेंट चॉइस है, डिफरेंट ट्राई करना है, संदीप शर्मा को ट्राई कर लो। सभी लोग बोल्ट के साथ जाएंगे, चहल के साथ जाएंगे और वहां से डेथ बॉलर को सिराज को ले लेंगे, हर्षल को ले लेंगे। संदीप को कम लोग लेंगे, आप ले सकते हो, एक आधा विकेट ये भी निकाल के दे सकते हैं। लास्ट मैच में भी एक विकेट निकाला, उसके पहले भी दो विकेट निकाले। युजवेंद्र चहल काफ़ी कमाल के बॉलर हैं और युजवेंद्र चहल Virat Kohli के सामने देखने को मिलने वाले हैं। आपने देखा होगा Virat Kohli की टीम से ही खेलते थे दो साल पहले, लेकिन यहाँ पे Virat Kohli के सामने खेलेंगे, क्या करेंगे, कुछ तो ज़रूर अच्छा करेंगे। युजवेंद्र चहल डेफिनेटली टीम में होना चाहिए। ट्रेंट बोल्ट, ट्रेंट बोल्ट को भी, ट्रेंट बोल्ट से भी खतरा है ड्यू प्लेसिस को और विराट को, क्योंकि ये भी शुरुआत में आते हैं, पहले ओवर में कई बार विकेट निकाल के ले जाते हैं। एक बार फिर से उम्मीद है कि शायद फर्स्ट ओवर में आए और विकेट निकाल के ले जाएं। ट्रेंट बोल्ट डेफिनेटली टीम में रहना चाहिए। बाकी किसी प्लेयर को मौका मिलता है तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएगा किसके साथ हम जा रहे हैं, किसके साथ नहीं जा रहे हैं। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं प्लेयर बैटल के बारे में। प्लेयर बैटल में किसने किसको आउट किया है। Virat Kohli जैसन होल्डर के सामने छः बार आउट हुए, ट्रेंट बोल्ट के सामने तीन बार, जैम्पा के सामने आठ बार आउट हुए। तो जैम्पा से थोड़ा सा खतरा है, जैम्पा के सामने Virat Kohli शायद थोड़ा सा खतरा हमें देखने को मिले या हो सकता है आउट भी हो जाए, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं है कि जैम्पा मैच में खेलते हुए नजर आएंगे कि नहीं आएंगे। स्पिन को अगर थोड़ी सी भी सपोर्ट होती है, फिलहाल तो ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है कि स्पिनर्स को सपोर्ट है, तो जैम्पा खेलेंगे, अदरवाइज फिर होल्डर आपको देखने को मिलेंगे। तो ट्रेंट बोल्ट से विराट को थोड़ा सा खतरा है और होल्डर से खतरा है। फैफ डू प्लेसिस को आउट किया है ट्रेंट बोल्ट ने चार बार, जैसन होल्डर ने चार बार, लोमरोर को भी आउट किया है एक दो, दो बार चहल ने। मैक्सवेल बोल्ट के सामने छः बार फंसे हैं और साथ ही साथ चहल के सामने सात बार फंसे हैं और मैक्सवेल को चहल हमेशा टपकाते हुए नजर आते हैं। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट बॉलर कौन है? यहाँ से ट्रेंट बोल्ट इंपॉर्टेंट है, जिन्होंने ओपोनेंट्स के लगभग सारे ही बैट्समैन को एक एक बार तो एटलीस्ट आउट किया ही है। साथ ही साथ चहल भी इंपॉर्टेंट है, चहल भी यहाँ पे विकेट्स ले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं और सेकंड टीम के प्लेयर बैटल अगर हम देखें तो भाई बटलर मैक्सवेल के सामने दो बार फंसे हैं, हैजलवुड ने भी दो बार आउट किया, हैजलवुड अवेलेबल है नहीं। जायसवाल एक एक बार विली ने आउट किया, एक बार हैजलवुड ने आउट किया, सैमसन को छह बार हसरंगा ने आउट किया है। सैमसंग के सामने हसरंगा दिखेंगे, हो सकता है टपका के ले जाए। हेटमायर को तीन बार हैजलवुड ने आउट किया है, हेटमायर को तीन बार हैजलवुड, ये तो रिपीट हो गया है। रियान पराग को दो बार हर्षल पटेल ने आउट किया है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन सा है? हसरंगा इंपॉर्टेंट है, हैजलवुड तो अवेलेबल नहीं है। सिराज के स्टैट्स यहाँ पे नहीं लिखे गए हैं, ये इस वाले में देख सकते हो, सिराज सैमसन के सामने दिखे हैं और दो बार आउट किया है। तो सिराज इंपॉर्टेंट है, हसरंगा इंपॉर्टेंट है RCB से। और वहां से बात करें चहल और बोल्ट इंपॉर्टेंट है, जिन्होंने ओपोनेंट्स के लगभग सारे ही प्लेयर्स को आउट किया है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हम बात कर लेते हैं जीएल के डिफरेंट कैप्टन और जीएल के कैप्टन के बारे में। जीएल में ड्यू प्लेसिस को कैप्टन करना है, विराट जॉस बटलर को कैप्टन करना है और यहाँ पे दोस्तों Virat Kohli आना चाहिए। Virat Kohli को आपको कैप्टन करना है, मैक्सिमम टीम के अंदर। Virat Kohli का भी फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, तीनों प्लेयर बेहतरीन फॉर्म में है और बैटिंग सरफेस है, जब भी बैटिंग सरफेस होती है तो बैट्समैन को आप कैप्टन कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं। ऑलराउंडर की तरफ मत भागना, बैट्समैन को कर सकते हो या बॉलर्स को कर सकते हो। और यहाँ पे हम डिफरेंट कैप्टन के बारे में बात करें तो भाई डिफरेंट कैप्टन संजू सैमसन होने वाले हैं, जो लास्ट मैच में एक बार फिर से जल्दी आउट हो गए। फिर से लोग इग्नोर कर देंगे, जब भी ये जीरो पे आउट होते हैं नेक्स्ट मैच में लोग इग्नोर कर देते हैं और नेक्स्ट मैच में ये जरूर कमाल करते हैं। साथ ही साथ ग्लैन मैक्सवेल लास्ट मैच में कुछ नहीं किया है, आज के मैच में मैक्सवेल से भी थोड़ी ठीक ठाक पारी की उम्मीद आप कर सकते हैं। एकमात्र कैप्टन है, एकमात्र ऑलराउंडर है जिसको आप कैप्टन भी कर सकते हो। मोहम्मद सिराज को भी आप ट्राई कर सकते हैं, मोहम्मद सिराज का फॉर्म भी बहुत अच्छा चल रहा है। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं लो सिलेक्शन वाले, लो सिलेक्शन परसेंटेज वाले कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। हेटमायर लास्ट मैच में फेल हो गए, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, लोग इग्नोर कर देते हैं, आप ट्राई कर लो, डेफिनेटली विन कर जाओगे। हर्षल पटेल को भी काफ़ी सारे लोग इग्नोर कर रहे हैं और देवदत्त पडिक्कल, ये तीन प्लेयर में से किसी एक को अगर आप ट्राई करते हो और अगर उसको मौका मिल जाता है तो वो आपको कमाल करके देने वाला है। तो भाई तीनों में से किसी एक को ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, ग्रैंड लीग में भी कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, जीएल के फिक्स प्लेयर के बारे में बात कर लेते हैं, कौन से फिक्स प्लेयर होने वाले हैं। जॉस बटलर हर टीम में ट्राई करना है, Virat Kohli, du Plessis, Maxwell, Ashwin, Hasaranga और बॉलिंग सेक्शन से बोल्ट आप यहाँ से चहल आपके पास होना चाहिए और एम सिराज होना चाहिए। ये आपको लगभग हर टीम में ट्राई करना है। चांसेस है ये प्लेयर आपको कुछ ना कुछ करके देंगे। और जो बाकी प्लेयर्स हैं, तीन प्लेयर्स इसमें बचे हैं, आठ प्लेयर मैंने ऑलरेडी लेके रखे हैं। तीन किसको रोटेट करना है वो मैंने आपको पिछले वाले सेक्शन में बता दिया। डिफरेंट प्लेयर में से ले सकते हो, डिफरेंट कैप्टन में से ले सकते हो, डेफिनेटली आपकी ग्रैंड लीग आ जाएगी। रिसेंटली मैंने भी अभी एक मैच खेला था, विमेन मैच था, तंजानिया और रवांडा का मैच, उसमें मेरी भी थर्ड रैंक लगी है इन्हीं कॉम्बिनेशन के साथ। इन्हीं कॉम्बिनेशन के साथ तो नहीं, लेकिन ऐसा ही मैंने कुछ वहाँ पे भी ट्राई किया था, जिस प्लेयर का फॉर्म अच्छा चल रहा है उसको फिक्स रखा सारी टीम के अंदर और कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट किया, काफ़ी बढ़िया रैंक उसमें मेरी आई है। आगे दोस्तों बढ़ते हैं, टीम के बारे में बात करेंगे, उसके पहले बता देता हूँ बल्लेबाजी पर प्रेडिक्टर से भी पैसा काफ़ी सारा कमा सकते हैं। प्रेडिक्टर क्या होता है, बस यस और नो में जवाब देना होता है। जैसे अगर आपको यहाँ पे लग रहा है बैंगलोर मैच जीतेगी तो सिंपली यस पे टैप करो, ऐसा कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। प्राइस चेक करना है, मैचेस कितने अवेलेबल वो चेक कर लेना है और क्वांटिटी इंक्रीज करके बिड लगा देना, इतना इन्वेस्टमेंट होगा इतना रिटर्न होगा, तो सीधा सीधा आपको डबल प्रॉफिट हो रहा है, एक का डबल यहाँ पे होता हुआ नजर आएगा। तो भाई बल्लेबाजी पे प्रेडिक्टर ट्राई कर लेना, काफ़ी बढ़िया आप प्रॉफिट कमा सकते हैं। सिर्फ यस और नो में जवाब देना है, पूरे ग्यारह प्लेयर्स भी आपको नहीं चूज करने हैं, साथ ही साथ कैप्टन वाइस कैप्टन में नहीं चूज करना है, सिर्फ यस और नो में जवाब दोगे पूरा पैसा कमा सकते हो। फैंटेसी वॉर भी चलता है। फैंटेसी वॉर क्या है, दो इन्फ्लुएंसर्स की टीम आपस में टकराएगी, आपको किसी एक की टीम को चूज करना है, जिस टीम का आपको लग रहा हो कि भाई इसकी टीम कभी हारती नहीं है, इसी की टीम जीतेगी, उसको चूज करके बिड लगा सकते हो और फिर से पूरा पैसा कमा सकते हो। तो भाई ये भी आप काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, तो फैंटेसी वॉर में भी आप अपना जो पार्टिसिपेशन है जो आप कर सकते हैं और काफ़ी बढ़िया पैसा कमा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अब हम बात कर लेते हैं टीम्स के बारे में। दोस्तों टीम के बारे में बात करेंगे उसके पहले यार टेलीग्राम चैनल अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल का पार्ट बन सकते हो। यहाँ पे मिलती है आपको फाइनल टीम जो आपकी विनिंग्स में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। जिस टीम से मैं खेलता हूँ सेम टीम आपको प्रोवाइड करता हूँ बिना किसी बिना किसी पैसे लिए, मतलब आपको एकदम फ्री में टीम मिलती है, कोई भी आपको पैसा नहीं देना, एकदम फ्री में आपको टीम मिलेगी। ये देख सकते हो लास्ट मैच में भी काफ़ी बढ़िया विनिंग की है। क्यों विनिंग की है? मार्कंडे हमारे टीम में थे और मार्कम हमारे कैप्टन थे, साथ ही साथ गायकवाड़ भी हमारी गायकवाड़ हमारे वाइस कैप्टन थे। हालांकि कुछ लोगों के कॉनवे वाइस कैप्टन थे, इसके बावजूद भी मैंने काफ़ी अच्छा पैसा कमाया, काफ़ी बढ़िया विनिंग्स हुई है सिर्फ मार्कंडे की वजह से। तो लास्ट मैच में भी अच्छा प्रॉफिट हुआ है, आज के मैच में भी ऐसी ही कुछ टीम आपको मिलने वाली है जो आपका डेफिनेटली प्रॉफिट करा देगी। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे मैं अपडेट भी डाल देता हूँ और वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। मैं वीडियो भी डाल देता हूँ कि भाई जिसने वीडियो नहीं देखा वो वीडियो भी देख सकता है। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी पूरे प्लेइंग इलेवन के साथ। ऐसा नहीं होता कि भाई ग्यारह प्लेयर की जगह दस प्लेयर दे दी और बोल दिया कि ग्यारह आप अपने मन से चूज कर लो, या ग्यारह प्लेयर दे दी और कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं दिया। पूरी टीम मिलती है कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ, ऊपर जाके देख भी सकते हो। लिंक मैंने टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। ऊपर जाके देख लेना कैसी टीम आपको प्रोवाइड हो रही है, क्या विनिंग्स हो रही है नहीं हो रही है, उसके बाद ज्वाइन करना। अदरवाइज फिर आप छोड़ के भी जा सकते हो। भाई काफ़ी बढ़िया लोगों का प्रॉफिट हो रहा है, आपका भी डेफिनेटली प्रॉफिट होगा अगर बने रहोगे। यहाँ से दोस्तों टीम के बारे में बात करें, विकेट कीपिंग सेक्शन से बटलर हमारी टीम में होंगे, सैमसन हमारी टीम में होंगे, साथ ही साथ बैटिंग सेक्शन से आप देख सकते हैं Virat Kohli, ड्यूप्लेसिस और जायसवाल को मैंने लेके रखा है। हालांकि दोस्तों मेरा पूरा मन है कि आज मैं हेटमायर को अपनी टीम में ट्राई करूं। फर्स्ट बैट अगर आ रही है ना राजस्थान की तो फिर मैं हेटमायर के साथ जाऊंगा, क्योंकि सिराज से खतरा रहेगा जायसवाल को और जायसवाल आउट होंगे तो बैटिंग डेफिनेटली फिर कहीं ना कहीं हेटमायर को कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगी और हेटमायर फिर बढ़िया कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से मैक्सवेल भी हमारी टीम में है, अश्विन हमारी टीम में है, हसरंगा हमारी टीम में है। होल्डर की फर्स्ट बैट आती है तो होल्ड, होल्डर की फर्स्ट बॉलिंग आती है तो होल्डर को रख सकते हो, डेथ ओवर्स डालते हुए नजर आ सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, चहल हमारी टीम में है, बोल्ट हमारी टीम में और सिराज भी हमारी टीम में है। यहाँ पे हर्षल पटेल भी एक अच्छी चॉइस है, लेकिन फिलहाल तो हर्षल पटेल को हम ट्राई नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे हेटमायर को छोड़कर हर्षल पटेल को ले सकते हो या परनेल को लेना है तो परनेल को भी आप ट्राई कर सकते हैं। हालांकि हर्षल पटेल ज़्यादा बेहतर चॉइस है। चिन्ना स्वामी पे डेथ बॉलिंग में विकेट निकाल ही लेते हैं कहीं ना कहीं से, तो हर्षल पटेल भी बढ़िया चॉइस है। फिलहाल तो हेटमायर या जायसवाल में से किसी को मैंने लेके रखा है क्योंकि बैटिंग सरफेस भी है। यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस देखें, कैप्टन भाई Virat Kohli को एक बार फिर से मैं करूंगा और वाइस कैप्टन मैंने बटलर को किया है। ड्यूप्लेसिस के साथ काफ़ी सारे लोग आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ड्यूप्लेसिस का बता दूं भाई कब लगातार चल रहे हैं और लगातार जो प्लेयर चलता है तो थोड़ा सा डर तो लगता है कि आज के मैच में कहीं फेल ना हो जाए। और वही हम दोस्तों बात करें Virat Kohli तो लगातार चलते ही हैं और Virat Kohli की वो वाली इनिंग नहीं आई है जहाँ वो खुल के खेलते हैं, जहाँ वो अस्सी नब्बे और कई बार सौ भी कर जाते हैं। तो Virat Kohli आज के मैच में थोड़ा सा बढ़िया स्ट्राइक रेट के साथ थोड़ा बड़ा स्कोर कर सकते हैं। बटलर ने भी लास्ट मैच में काफ़ी स्लो इनिंग खेली है, हालांकि मैच जीत गए थे। बटलर के चांसेस भी आज के मैच में है कि काफ़ी बढ़िया बटलर इनिंग खेल के दे। तो ये हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे, आप देख सकते हैं और टीम का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। कोई चेंजेस अगर होते हैं तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएंगे, टेलीग्राम आपने ज्वाइन कर लिया होगा।
अब हम दोस्तों यहाँ पे बल्लेबाजी की टीम के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे भी मैंने टीम क्रिएट करके रखी है। यहाँ की टीम देखोगे फिलहाल तो सेम टीम बना के रखी है, जायसवाल को भी मैंने टीम में ट्राई किया है। अगर कोई चेंज होता है तो आपको टेलीग्राम पे मैं इसकी टीम भी प्रोवाइड करा दूंगा, तो टेलीग्राम आप इसलिए इंपॉर्टेंट है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे जो आपको टीम मिल रही है ना, हो सकता है कोई चेंज करके मैं टीम दे दूँ, ये फाइनल टीम नहीं है, इसलिए टेलीग्राम इंपॉर्टेंट है। नहीं तो आप बाद में बोलो कि सर आपने जो वीडियो में टीम दी थी उससे विनिंग्स नहीं हुई है। ये एक डेमो टीम है, अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम पे मिलती है, क्योंकि टॉस के बाद हमें टॉस के बाद पता चलता है कि भाई ये इंपॉर्टेंट प्लेयर जिसको हम कैप्टन कर रहे थे या जिसको हम अपनी टीम में रख रहे थे वो खेल ही नहीं रहा है। तो टॉस के बाद जब न्यूज़ हमें प्रोवाइड होगी उसके बाद टीम को अपडेट करना होता है और अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। उस टाइम यूट्यूब पे तो हम डाल नहीं सकते क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा कम होता है, इसलिए टेलीग्राम इंपॉर्टेंट है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ यहाँ पे प्रेडिक्टर भी खेल सकते हो। सिंपली क्या करना है, प्राइस चेक कर लेना है, यहाँ पे बिड इंक्रीज करना है, एटलीस्ट हंड्रेड बिड रखा सकते हो, डन करोगे और यहाँ पे फिर देख सकते हो इतना इन्वेस्टमेंट इतना रिटर्न हो रहा है। तो प्रेडिक्टर भी आप खेल सकते हैं, बैटिंग फ्रेंडली टीम भी बना सकते हो, बॉलिंग फ्रेंडली टीम भी बना सकते हो पाँच प्लेयर्स के साथ। तो BalleBaazi का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाके डाउनलोड कर सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके जाना। लगातार आपको ऐसे ही वीडियोस हम प्रोवाइड करने वाले हैं पूरे IPL के अंदर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.